हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे से ही होंगे। सो गाइज, आज की इस वीडियो में कुछ इस प्रकार की इंटरेस्टिंग फोटो एडिटिंग करना सीखेंगे, वो भी snapseed ऐप की मदद से। अगर आप भी ऐसी फोटो एडिटिंग करने में इंटरेस्ट रखते हो तो वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखें। वह चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन बटन को प्रेस कर ले, जिससे ऐसी फोटो एडिटिंग से रिलेटेड वीडियो आपको समय पर मिलते रहे। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो, लिंक दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बिना समय को वेस्ट करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको सर्वप्रथम अपने सिंपल से पिक को ओपन कर लेना है। आप देख सकते हो दोस्तों कुछ इस प्रकार से यह है अपना सिंपल सा पिक, जिसे अपन आज के इस वीडियो में कुछ इस प्रकार से एच डी क्वालिटी में Cb Photo Editing करने वाले हैं। आप देख सकते हो दोस्तों कुछ इस प्रकार से अपन फोटो एडिटिंग करने वाले हैं। इसके लिए दोस्तों आपको सिंपली से अपने सिंपल से पिक को दोस्तों आपको शेयर करके ओपन कर लेना है snapseed ऐप के अंदर। snapseed ऐप दोस्तों प्ले स्टोर पर उपलब्ध है, वहां से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। फिर दोस्तों आपको सिंपली से राइट साइड से सेकंड नंबर ऑप्शन पर क्लिक करना है, पेंसिल वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपको इसके अंदर एक ऑप्शन मिल जाएगा सेलेक्टिव का। सिंपली से दोस्तों आपको इसके ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ऐसा कर लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली सब पर अपने फेस पर कुछ इस प्रकार से लाइट लाइट एडजस्ट कर लेनी है तथा दोस्तों आपको अपने फेस को कुछ इस प्रकार से वाइट कर लेना है, गोरा कर लेना है। इसके लिए ब्राइटनेस को इंक्रीज करना है। सर्वप्रथम आपको ब्राइटनेस को इंक्रीज करना है, सेचुरेशन को डिक्रीज करना है तथा स्ट्रक्चर को भी डिक्रीज कर लेना है। कुछ इस प्रकार से दोस्तों आपको इस प्रोसेस से आप दोस्तों स्किन के किसी भी पार्ट को तथा दोस्तों आपको अपने फेस को कुछ इस प्रकार से इस प्रोसेस को अपनाकर ब्राइटनेस को इंक्रीज करना है दोस्तों, सेचुरेशन को डिक्रीज करना था तो दोस्तों आपको स्ट्रक्चर को भी डिक्रीज कर लेना है। कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप काफ़ी आसानी से दोस्तों अपने फेस को गोरा कर सकते हैं। कुछ इस प्रकार से दोस्तों आपको सर्कल बनाना है, ब्राइटनेस को इंक्रीज कर लेना है, सेचुरेशन को डिक्रीज कर लेना है, स्ट्रक्चर को भी डिक्रीज कर लेना है। कुछ इस प्रकार से कर लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से राइट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार से आपका फेस गोरा हो चुका है। फिर दोस्तों आपको सिंपली से वापस से पेंसिल वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है, नीचे एक तरफ स्क्रॉल करना है, आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा डबल एक्सपोजर, सिंपली से उसके ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ऐसे कर लेने के बाद दोस्तों आपको नीचे एक तरफ से फर्स्ट नंबर ऑप्शन गैलरी के ऑप्शन पर क्लिक करना है तथा तो दोस्तों आपको इसके अंदर से एक सीबी background ले लेना है, जो दोस्तों आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। फिर दोस्तों आपको सिंपली से नीचे एक तरफ थर्ड नंबर ऑप्शन ओपेसिटी के ऑप्शन पर क्लिक करना था तो दोस्तों आपको इसकी ओपेसिटी को फुल इंक्रीज कर लेना। कुछ इस प्रकार से क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से राइट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ऐसा कर लेने के बाद दोस्तों आपको ऊपर की तरफ से third number option edit stack के ऑप्शन पर क्लिक करना है तथा कुछ इस प्रकार से व्यू एडिट्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है, डबल एक्सपोजर के ऑप्शन पर क्लिक करना है, ब्रश वाला आइकन को सेलेक्ट करना है। ऐसा कर लेने के बाद दोस्तों आपको डबल एक्सपोजर के अमाउंट को हंड्रेड रखना है तथा कुछ इस प्रकार से अपने फोटो को जूम करना तथा दोस्तों जो अपना पहले वाला background है उस पर दोस्तों आपको कुछ इस प्रकार से ब्रश चला लेना है, जिससे दोस्तों आपका background कुछ इस प्रकार से सीबी background में चेंज होने लगेगा। आप देख सकते हो दोस्तों कुछ इस प्रकार से ब्रश चलाने पर आपका background इस प्रकार से दोस्तों चेंज होने लगेगा। चलिए दोस्तों इस पर इस प्रकार से ब्रश चला लेते हैं जिससे दोस्तों background change हो जाएगा। अगर दोस्तों आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक लाइक कर दें, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। और हाँ, अगर दोस्तों आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिससे दोस्तों आपको preset PNG and background का Stock फ्री में डाउनलोड किए हुए मिल जाएंगे। जाइए और दोस्तों टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। कुछ इस प्रकार से दोस्तों आपको ब्रश चलाते हुए अपने background को कुछ इस प्रकार से सीबी background में चेंज कर लेना। चलिए दोस्तों मैं इसे पूरे पर background पर इस प्रकार से ब्रश चलाकर background को चेंज कर लेता हूं। फिर दोस्तों मैं आपको आगे का ट्यूटोरियल बताता हूं। चलिए दोस्तों मैं इस पूरे पर ब्रश चला लेता हूं। कुछ इस प्रकार से दोस्तों आपको ब्रश चला लेने के बाद दोस्तों आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार से आपका background change हो चुका है। फिर दोस्तों आपको सिंपली से राइट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। फिर दोस्तों आपको ऊपर की तरफ लेफ्ट साइड से ऊपर की तरफ एरो के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ऐसा कर लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से वापस से पेंसिल वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो, तो दोस्तों आपको अपने शर्ट व चश्मे का कलर चेंज करने के लिए दोस्तों आपको डबल एक्सपोजर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तथा दोस्तों आपको गैलरी से कुछ इस प्रकार से रेड रेड कलर का दोस्तों आपको कलर पैनल ले लेना है, जो दोस्तों आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ऐसा कर लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से नीचे की तरफ मिडल वाला ऑप्शन को सिलेक्ट करना है तथा दोस्तों आपको कुछ इस प्रकार से इसे सबट्रैक्ट कर देना है। इस प्रकार से कर लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से राइट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। राइट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों आपको ऊपर की तरफ से third number option edit stack के ऑप्शन पर क्लिक करना है तथा दोस्तों आपको व्यू एडिट्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है, डबल एक्सपोजर के ऑप्शन पर क्लिक करना है तथा ब्रश वाला आइकन को सेलेक्ट कर देना है। ऐसा कर लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से डबल एक्सपोजर के अमाउंट को हंड्रेड रख लेना तथा कुछ इस प्रकार से अपने फोटो को जूम करना है तथा दोस्तों आपको अपने शर्ट पर कुछ इस प्रकार से ब्रश चलाना है, जिससे दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से आपके शर्ट पर रेड कलर दोस्तों आपके सीबी तरीके से दोस्तों इस प्रकार से अप्लाई होने लगेगा। आप देख सकते हो दोस्तों आपके पहले वाले शर्ट का कलर कुछ इस प्रकार से रेड कलर में चेंज होने लगेगा। कुछ इस प्रकार से दोस्तों आपको ब्रश चला लेना है, जिससे दोस्तों आपका शर्ट का कलर भी कुछ इस प्रकार से चेंज हो जाएगा। चलिए दोस्तों मैं इस पूरे पर शर्ट पर इस प्रकार से इस कलर को अप्लाई कर लेता हूं। फिर दोस्तों मैं आपको आगे का ट्यूटोरियल देता हूं। चलिए दोस्तों मैं इस पूरे शर्ट पर इस प्रकार से ब्रश चला लेता हूं।
कुछ इस प्रकार से कर लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से राइट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ऐसा कर लेने के बाद दोस्तों आपको लेफ्ट साइड से ऊपर की तरफ एरो के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस प्रकार से कर लेने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से आपके चश्मे और शर्ट का कलर चेंज हो चुका है। फिर दोस्तों आपको सिंपली से वापस से पेंसिल वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है तथा तो दोस्तों आपको ऊपर की तरफ एक ऑप्शन मिल जाएगा ट्यून इमेज का। सिंपली से दोस्तों आपको इसके ऑप्शन पर क्लिक करना है तथा नीचे एक तरफ स्क्रॉल करना है, आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा हाईलाइट्स का। सिंपली से दोस्तों आपको इसे कुछ इस प्रकार से इंक्रीज करते हुए दोस्तों आपको ट्वेंटी थर्टी वन रख लेना है। ऐसा कर लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से राइट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस प्रकार से राइट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों आपको ऊपर की तरफ से third number option edit stack के ऑप्शन पर क्लिक करना है, व्यू एडिट्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है, ट्यून इमेज के ऑप्शन को सेलेक्ट करना है तथा दोस्तों आपको ब्रश वाला आइकन को सेलेक्ट करना है, लेफ्ट साइड से सेकंड नंबर ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, इन्वर्ट के ऑप्शन पर। ऐसा कर लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से कुछ इस प्रकार से जो दोस्तों हाईलाइट्स की वजह से जो वाइट्स आए हैं उसे दोस्तों आपको अपने स्किन एंड फेस से कुछ इस प्रकार से क्लीन कर देना है। ये केवल दोस्तों आपको अपने शर्ट एंड background पर ही रखना है। कुछ इस प्रकार से कर लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से राइट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ऐसा कर लेने के बाद दोस्तों आपको ऊपर की तरफ एरो के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस प्रकार से कर लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से अपने फेस को स्मूथ करने के लिए दोस्तों आपको सिंपली से वापस से पेंसिल वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है तथा दोस्तों आपको नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिल जाएगा पोर्ट्रेट का। सिंपली से दोस्तों आपको इसके ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। स्मूथ टू को सिलेक्ट करना तथा दोस्तों आपको इसके अंदर तथा फेस स्पॉटलाइट को कुछ इस प्रकार से ट्वेंटी टू रख लेना है। स्किन स्मूथिंग को दोस्तों आपको कुछ इस प्रकार से एटी फाइव रख लेना है तथा आई आई क्लियरिटी को दोस्तों आपको फुल्ली डिक्रीज करके जीरो रख लेना है। इस प्रकार से क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से राइट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ऐसा कर लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से वापस से दोस्तों आपको पेंसिल वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है तथा तो दोस्तों आपको अपने फेस को गोरा करने के लिए तो दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ब्रश का। सिंपली से दोस्तों आपको ब्रश के ऑप्शन पर क्लिक करना है तथा दोस्तों आपको इसके अंदर एक्सपोजर के ऑप्शन पर क्लिक करना है तथा दोस्तों आपको एक्सपोजर को जीरो पॉइंट सेवन रख लेना है। कुछ इस प्रकार से जीरो पॉइंट सेवन अमाउंट रख लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से अपने फोटो कुछ इस प्रकार से जूम करना है तथा दोस्तों आपको अपने फेस एंड स्किन पर कुछ इस प्रकार से ब्रश चला लेना है। आप देख सकते हो दोस्तों कुछ इस प्रकार से ब्रश चलाने पर आपका फेस एंड स्किन कुछ इस प्रकार से वाइट होने लगेगा। इस प्रकार से दोस्तों आपको अपने फेस एंड स्किन पर इस प्रकार से इस कलर को अप्लाई कर लेना है। चलिए दोस्तों मैं इसे अप्लाई कर लेता हूँ, फिर दोस्तों मैं आपको आगे का ट्यूटोरियल बताता हूँ।
कुछ इस प्रकार से कर लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से राइट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। राइट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से आपका फेस एंड स्किन गोरा हो चुका है। फिर दोस्तों आपको सिंपली से वापस से पेंसिल वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है तथा दोस्तों आपको ट्यून इमेज के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। कुछ इस प्रकार से क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों आपको ब्राइटनेस को कुछ इस प्रकार से डिक्रीज करते हुए दोस्तों आपको थर्टी एट रख लेना है। इस प्रकार से कर लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से राइट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। राइट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों आपको ऊपर की तरफ से third number option edit stack के ऑप्शन पर क्लिक करना है तथा दोस्तों आपको व्यू एडिट्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है, ट्यून इमेज के ऑप्शन पर क्लिक करना है, ब्रश वाला आइकन को सेलेक्ट कर देना है। ऐसा कर लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से ट्यून इमेज को कुछ इस प्रकार से दोस्तों आपको हंड्रेड रख लेना है। इस प्रकार से इसके अमाउंट को हंड्रेड रख लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से कुछ इस प्रकार से अपने स्किन एंड फेस पर कुछ इस प्रकार से दोस्तों आपको इस ब्रश को चला लेना है, जिससे दोस्तों आपका फेस कुछ ज़्यादा गोरा हो चुका है, जो दोस्तों एडजस्ट हो जाएगा। कुछ इस प्रकार से दोस्तों केवल आपको अपने फेस एंड स्किन पर कुछ इस प्रकार से चला लेना है। अगर दोस्तों आपका फेस ज़्यादा गोरा ना हो तो आप इस स्टेप को स्किप कर सकते हैं। कुछ इस प्रकार से दोस्तों आपको ज़्यादा गोरे होने पर दोस्तों आपको ब्राइटनेस को डिक्रीज करते हुए कुछ इस प्रकार से अपने फेस एंड स्किन पर इसे अप्लाई कर लेना कुछ इस प्रकार से, जिससे दोस्तों आपका इस प्रकार से एडजस्ट हो जाएगा। कुछ इस प्रकार से दोस्तों आपको ब्रश को चला लेना है। जहाँ पर दोस्तों लाइट्स आपको ज़्यादा लग रही है वहाँ पर दोस्तों आपको इस ब्रश को इस प्रकार से चलाकर एडजस्ट कर लेना है। ऐसा कर लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से राइट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। राइट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों आपको ऊपर की तरफ एरो के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। फिर दोस्तों आपको सिंपली से अपने लिप्स पर रेड कलर इफेक्ट देने के लिए दोस्तों आपको पेंसिल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर दोस्तों आपको इसके अंदर ब्रश के ऑप्शन पर क्लिक करना है। ऐसा कर लेने के बाद दोस्तों आपको सेचुरेशन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। सेचुरेशन को दोस्तों आपको टेन रखना था कुछ इस प्रकार से आपको अपने फोटो को जूम करते हुए अपने लिप्स पर कुछ इस प्रकार से ब्रश चला लेना है, जिससे दोस्तों आपके लिप्स पर कुछ इस प्रकार से दोस्तों आपके रेड टोन कलर वापस से आ जाएगा। इस प्रकार से कर लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से राइट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ऐसा कर लेने के बाद दोस्तों आपको अपने हेयर पर दोस्तों ऑयल पेंट इफेक्ट देने के लिए दोस्तों आपको सिंपली से इस पिक को शेयर करके ओपन कर लेना है टूलविज ऐप के अंदर।
कुछ इस प्रकार से दोस्तों आपको शेयर करके ओपन कर लेना है टूलविज ऐप के अंदर। इस प्रकार से टूलविज ऐप के अंदर ओपन कर लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर नजर आएगा। सिंपली से दोस्तों आपको नीचे की तरफ इफेक्ट्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है। ऐसा कर लेने के बाद दोस्तों आपको इसके अंदर एक ऑप्शन मिल जाएगा सॉफ्ट स्मज का, इसके ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। फिर दोस्तों आपको नीचे की तरफ बहुत सारे दोस्तों आपको इफेक्ट्स मिल जाएंगे। सिंपली से दोस्तों आपको सेवन्थ नंबर इफेक्ट्स को सेलेक्ट करना है। कुछ इस प्रकार से कर लेने के बाद दोस्तों आपको मास्क के ऑप्शन पर क्लिक करना है तथा दोस्तों आपको इसके क्लीन के ऑप्शन पर सेलेक्ट कर देना है। कुछ इस प्रकार से कर लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से अपने फोटो को जूम करना है तथा कुछ इस प्रकार से दोस्तों आपको अपने हेयर पर इस प्रकार से इस इफेक्ट को दोस्तों आपको अप्लाई करने के लिए ब्रश चला लेना है, जिससे दोस्तों आपके इस प्रकार से हेयर पर इस प्रकार से ये ऑयल पेंट इफेक्ट दोस्तों अपने हेयर पर अप्लाई हो जाएगा। इस प्रकार से दोस्तों आपको इसके ऊपर हेयर पर ब्रश चला लेना है, जिससे दोस्तों आपके हेयर पर कुछ इस प्रकार से ऑयल पेंट इफेक्ट आ जाएगा। इस प्रकार से दोस्तों आपको अच्छे से ब्रश चला लेना है। ऐसा कर लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से राइट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। राइट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार से आपका फोटो ऑयल पेंट तथा cb editing HD क्वालिटी में हो चुकी है। सो दोस्तों आज की फोटो एडिटिंग में बस इतना ही। इसे एचडी क्वालिटी में सेव करने के लिए दोस्तों आपको ऊपर की तरफ से राइट साइड से ऊपर की तरफ सेव का ऑप्शन नजर आ रहा है, सिंपली से उस पर क्लिक करना है, जिससे दोस्तों आपका फोटो एचडी क्वालिटी में गैलरी में सेव हो जाएगा। सो गाइज वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलना। जल्द मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you, take care.